नमस्कार, शालिनी पेज पे आपका स्वागत है। इससे पहली वीडियो सात शुभ पौधों के बारे में जो बताई गई थी, वो वीडियो आपको अच्छी लगी, उसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। उस वीडियो में मैंने आपको उन सात पौधों के बारे में बताया था जिसमें स्वयं देवी देवता निवास करते हैं। उन पौधों की सेवा करने से उन सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद मिलता है और उनसे संबंधित ग्रह दोषों की मुक्ति मिलती है। किंतु कई लोगों ने हार श्रृंगार के पौधे को ही पारिजात का पौधा मान लिया। हार श्रृंगार और पारिजात के पौधे में क्या अंतर होता है, दोनों ही पौधों का क्या महत्व है और उनके क्या गुण हैं, उस सभी की जानकारी हम इस वीडियो में दे रहे हैं। आपको भी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ये शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस बात को जान सके दोनों पौधों में क्या अंतर होता है। चलिए फिर शुरू करते हैं इस वीडियो को। पारिजात और रात की रानी के पौधे में यानी कि हार श्रृंगार के पौधे में बहुत ज़्यादा अंतर होता है। हार श्रृंगार के फूल को रात की रानी का फूल भी कहते हैं। हार श्रृंगार का यह वृक्ष रात की रानी के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इस पुष्प को रात के समय खिलकर वातावरण को सुगंधित कर देता है तथा झड़ जाते हैं। पारिजात का फूल देखने में अलौकिक प्रतीत होता है। पारिजात का वृक्ष को एक खासियत है कि वह एक बार छू लेने से ही उसकी थकान मिट जाती है। दोनों ही पेड़ बहुत अलग हैं, दोनों ही की पत्तियां अलग हैं, दोनों का रंग रूप अलग है और थोड़ा थोड़ा डिज़ाइन में भी अंतर है। पारिजात का केवल एक बड़ा घना पेड़ है जो सरकार द्वारा पुरातत्व के विभाग में सुरक्षित रखा गया है। दोनों के बॉटनिकल नाम भी अलग अलग हैं। harsingar एक साधारण वृक्ष है जो साधारणतया उपलब्ध करता है, लेकिन कई जगह पर इसे पारिजात के नाम से पुकारा जाता है। पारिजात का पेड़ बहुत साल पुराना, कल्प वृक्ष की उम्र जो है वो छः साल पुरानी आंकी गई है। यह एक बेहद मोटे तने वाला फलदायी वृक्ष है जिसकी टहनियाँ लंबी होती हैं और पत्ते भी लंबे होते हैं। दरअसल यह वृक्ष पीपल की तरह वृक्ष की तरह फैलता है। इसके पत्ते कुछ आम पत्तों की तरह ही होते हैं। औषध गुण होने के कारण इसे कल्प वृक्ष की तरह से इसका पूजा की जाती है। पारिजात का पौधा माँ कुंती के नाम पर रखा गया था। किंतुर गांव जिला मुख्यालय बाराबंकी के लगभग 38 किलोमीटर दूर पूर्वी दिशा में स्थित है। इस जगह के आसपास प्राचीन मंदिर और उनके अवशेष हैं। यह कुंती द्वारा स्थापित एक मंदिर है जिसे एक विशेष पेड़ है जिसे पारिजात कहते हैं। पारिजात का पेड़ जो है वो समुद्र मंथन में ग्यारहवें नंबर पर रत्न प्राप्त हुआ था, इसलिए उसे पारिजात का वृक्ष ही कहा जाता है, जिसे छूने मात्र से ही थकान मिट जाती है और ऊर्जा का संचार होता है। वह देव दोष भी शांत होकर घर के सदस्यों का कल्याण करते हैं। इसे घर के उत्तर पूर्व दिशा में लगाना चाहिए। वैसे तो पारिजात के पौधे को ज़मीन में ही लगाना चाहिए क्योंकि इसकी ग्यारह वर्ष तक इसकी जड़ों में जो है वो गणेश जी की आकृति उभर जाती है। सफ़ेद आंकड़ा ये सबसे शुभ माना जाता है, लेकिन आपके घर में जगह ना होने के कारण भी आप उसको गमलों में लगा सकते हैं। भगवान शिव और गणेश जी का इसका फूल बहुत प्रिय है। पारिजात का पौधा जो है वो हरिवंश पुराण के अनुसार पारिजात वृक्ष को कल्प वृक्ष भी कहा गया है। इसकी उत्पत्ति समुद्र मंथन में हुई थी। अभी कुछ दिन पहले 5 अगस्त 2020 को अयोध्या में श्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भी राम जन्मभूमि में इसका हनुमानगढ़ी क्षेत्र में पारिजात का पौधा का रोपण किया। दरअसल ये पारिजात का पौधा जो है वो राम जन्मभूमि में लगाने का एक ही कारण था कि यह एक ऐसा पेड़ है जो जिसके बारे में पुराणों में भी उल्लेख मिलता है। सागर मंथन से प्राप्त हुआ दिव्य वृक्ष जिसे स्वर्ग पर धरती पर लाया गया था, इस वृक्ष के साथ भगवान राम और देवी सीता के वनवास के दिनों की यादें जुड़ी हुई हैं। माता सीता वनवास के दिनों में इस वृक्ष से फूलों को चुनकर माला गूंथती थी और अपना श्रृंगार करती थी। माता सीता को पारिजात के फूल बहुत ही प्रिय थे। कहते हैं इन फूलों को से माता लक्ष्मी और उनके अवतारों सीता रुक्मणी की पूजा की जाती है। घर में धन धान्य की वृद्धि वृद्धि होती है। कथा के अनुसार पारिजात वृक्ष की उत्पत्ति समुद्र मंथन के दौरान हुई थी। यह देवताओं को मिला था। स्वर्ग में इंद्र ने अपनी वाटिका में इसे लगा दिया था। ऐसी कथा है कि एक बार भगवान कृष्ण और देवी रुक्मणी के साथ बैठे थे, तभी नारद मुनि वहां आए और पारिजात की माला भगवान श्री कृष्ण को भेंट की। श्री कृष्ण ने जब माला रुक्मणी को दे दी तो उस पर नारद मुनि ने कहा, इस हार को धारण करके आप बहुत ही सुंदर लग रही हैं। ये बात सत्यभामा तक पहुंची तो वे जिद करने लगे कि मुझे भी इस स्वर्ग में पारिजात का वृक्ष चाहिए और अपनी पत्नी की जिद पूरी करने के लिए श्री कृष्ण को देवलोक पर आगमन करना पड़ा। इंद्र नहीं चाहते थे कि स्वर्ग की संपदा की धरती पर आए, लेकिन श्री कृष्ण के सामने वे मना नहीं कर सकते थे। श्री कृष्ण जब इस धरती पर लेकर आने लगे तो इनसे रहा नहीं गया और उन्होंने श्राप दे दिया कि पारिजात फूल बस रात को ही खिलेंगे, सुबह बिखर जाएंगे, इसलिए पारिजात के फूल सूर्योदय होने से पहले गिर जाते हैं। अब बात कर रहे हैं हम हार श्रृंगार के पौधे की। हार सिंगार का फूल बेहद सुगंधित, छोटे पंखुड़ी वाले सफ़ेद रंग के होते हैं। फूल के बीच में चमकीला नारंगी रंग इसकी खूबसूरती को और बढ़ा देता है। यह फूल सिर्फ रात को ही खिलता है, इसलिए इसे नाइट ब्लूमिंग जैस्मिन भी कहते हैं। हार सिंगार का पौधा छोटे या बड़े दोनों ही रूप में विकसित हो सकता है। इसके फूल सफ़ेद और सुगंधित होते हैं। हार सिंगार का पौधा छोटा दस से ग्यारह मीटर की ऊंचाई तक बढ़ सकता है। इस पौधे की छाल बहुत ही कठोर होती है, जो परतदार और भूरे रंग की दिखती है। हार सिंगार के पौधे में फूल आने का समय अगस्त माह से दिसंबर माह तक होता है, जबकि सर्दियों में इस पौधे को लगाने से बचना चाहिए। हार सिंगार का पौधा एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल गुणों से लैस माना जाता है। हार सिंगार के पत्ते का पानी पीने से बुखार, सर्दी, खांसी, काफ़ी सारे रोगों से राहत मिलती है। इसके पत्ते को पानी में उबालकर चाय पिएं, ये बहुत ही फ़ायदे मानी जाती है। हार सिंगार का पौधा धार्मिक लाभ के साथ साथ हमारी रोज़मर्रा की समस्याएं जैसे जोड़ों का दर्द, सर्दी, खांसी, सूखी खांसी आदि सूजन, दर्द से छुटकारा दिलाता है। इसके पानी को उबालकर चाय पीने से सर्दी खांसी से राहत मिलती है। इस तरह से हार सिंगार का पत्ता बहुत फ़ायदेमंद है। वैसे तो हार सिंगार का पत्ता जो है वो आपके स्वास्थ्य पर कोई बुरा असर नहीं देता, लेकिन फिर भी किसी चीज़ को अगर ज़रूरत से ज़्यादा लिया जाए तो वो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है।
ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है क्योंकि सभी लोगों ने ये बोला कि मैंने जो सात शुभ पौधे बताए हैं, उन सात शुभ पौधों में सबने haarsingar के पौधे को ही पारिजात का पौधा मान लिया और सबने कहा कि ये पौधा तो हमारे घर में है या हमारे आसपास है। तो मैं आपको यही बताने के लिए ये वीडियो बनाई गई है कि haarsingar और पारिजात के पौधे में क्या अंतर होता है। haarsingar का पौधा यदि आप खरीदते हैं तो आप ध्यान रखिए कि पारिजात का वो पौधा नहीं है। पारिजात का पौधा खरीदते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि थोड़ी सी कटिंग होनी चाहिए, थोड़ा डार्क कलर का होना चाहिए और ज़्यादा रफ होना चाहिए। इसलिए आप पारिजात के पौधे में और haarsingar के पौधे में दोनों में अंतर देख लीजिए। दोनों के फूल आएंगे, मैं उसकी भी वीडियो आपको बना कर दिखाऊंगी। दोनों के फूलों में भी थोड़ा सा अंतर होता है, वो थोड़ा लाइट ऑरेंज कलर के होते हैं haarsingar के, haarsingar के डार्क कलर के होते हैं, जबकि पारिजात के लाइट ऑरेंज कलर के होते हैं। ये देखिए दोनों ही पौधों को मैं आपको दिखाती हूँ। ये haarsingar का पौधा है, ये पारिजात का पौधा है। अब दोनों में आपको अंतर दिखाती हूँ मैं। ये देखिए haarsingar का पौधा जो है वो थोड़ा सा लाइट ग्रीन होता है, पास से देखिए, और ये थोड़ा सा डार्क ग्रीन होता है, बस इतना अंतर होता है। एक ये पहचान होती है, इसकी जो पत्ती है ये वाली देखिए आप, बिल्कुल प्लेन है, कहीं से भी कटिंग नहीं दिखाई दे रही, एकदम प्लेन पत्ती है, कहीं से भी कटिंग नहीं दिखाई दे रही haarsingar के पौधे में। और जबकि जो पारिजात का पौधा है उसमें ये कटिंग है छोटी-छोटी, ये देखिए सभी में, सारी पत्तियों में ये कटिंग है छोटी-छोटी, ये अंतर होता है। दोनों ही पौधे एक से इसलिए कहलाते हैं क्योंकि दोनों ही पौधों पे ये जो आप छुएंगे ना तो ये रफ रफ सा महसूस होगा, खुरखुरा खुरखुरा सा। ये इसलिए दोनों पौधों को बोला जाता है कि एक से पौधे हैं, पर एक से पौधे नहीं होते। दोनों में ये अंतर है कि एक की पत्ती एकदम प्लेन होती है और एक की पत्ती जो पारिजात की है वो कटिंग वाली होती है, पर छूने में दोनों पौधे बिल्कुल एक से होते हैं। देखिए खुरखुरे खुरखुरे से होते हैं और फूल भी तकरीबन एक सा आता है, पर थोड़ा सा डार्क और लाइट का अंतर रहता है। जो haarsingar का होता है वो बहुत डार्क कलर का आता है, डार्क ऑरेंज कलर का, और जबकि पारिजात का है वो लाइट ऑरेंज कलर का आता है। बस ये अंतर है। दोनों ही पौधे देखिए मेरे पास हैं और मैं आपको उनका अलग से दिखा रही हूँ। और ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल प्लेन पत्ती है, सब में ब्रांचेस आ रही हैं छोटी-छोटी। देखिए इनमें ये कटिंग है, ये देखिए इनमें ये कटिंग है, इनमें सब में कटिंग है, सारी पत्तियों में इसमें कटिंग है। यही अंतर होता है दोनों में, इसलिए haarsingar और पारिजात को आप एक से पौधे नहीं बता सकते। यदि आप एक से पौधे कह रहे हैं तो वो गलत है। और आप यदि आपसे भी कोई प्लांट वाला आपसे कहे कि haarsingar और पारिजात का पौधा एक है, दोनों में काफ़ी अंतर होता है। इसलिए जब भी आप लें तो इस बात का ध्यान रखें कि आप haarsingar का पौधा ले रहे हैं या फिर पारिजात का ले रहे हैं। मैंने आपको शुभ पौधों में haarsingar का पौधा नहीं बताया है, ये मैंने वैसे ही लगाया है क्योंकि मुझे प्लांट रखने का बहुत शौक़ है, पर ये मैंने आपको शुभ के रूप में बताया है। ये हमारे घर में रखना बहुत बहुत ज़्यादा ही शुभ होता है, इसलिए पारिजात का पौधा अपने घर में रखना बहुत शुभ माना जाता है, इसलिए आपको इस पौधे को ज़रूर रखना चाहिए।
यही वीडियो मैंने आपको बताने के लिए ही दोनों पौधों को अलग अलग रखा है और दोनों पौधों में आपको अंतर दिखा रही हूँ कितना अंतर है। दोनों की डिज़ाइन में भी दोनों में अंतर है। देखिए दोनों के डिज़ाइन में भी अंतर है, आप दूर से देखेंगे तो दोनों के डिज़ाइन में भी अंतर है। ये लाइट ग्रीन है, ये डार्क ग्रीन है। इसकी प्लेन पत्तियां हैं, इसकी कटिंग वाली पत्तियां हैं। इसमें कम रफ है, इसमें बहुत ज़्यादा रफ है, बस थोड़ा सा ही अंतर होता है। पर इसलिए आप जब भी लें तो पारिजात का ही पौधा लें, haarsingar का पौधा ना लें। haarsingar का पौधा आप वैसे लगाना चाहते हैं अपने घर में तो लगा सकते हैं, पर पारिजात का पौधा ज़रूर लगाना चाहिए। यदि मेरी वीडियो आपको आसानी से समझ आ रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि लोग बाग ये समझ सकें कि haarsingar और पारिजात में क्या अंतर होता है और वो लोग अपने घर में पारिजात का ही पौधा लगाएं, गलत से haarsingar का पौधा ना लगा लें। और यदि आप पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। यदि आपको भी मेरी कोई वीडियो देखनी हो तो आप यूट्यूब सर्च बटन पे या तो मेरा नाम और उस वीडियो के बारे में बोल दीजिए या फिर उस वीडियो पर लिख दीजिए Shalini Garg Singhal dosa recipe, Shalini Garg Singhal mehndi, Shalini Garg Singhal plant care, Shalini Garg. इस तरीके से आप कोई भी वीडियो बोल देंगे तो वही वीडियो आपके लिए आ जाएगी। Thank you so much.